हम बात करेंगे एक क्रिकेटर की जिसका नाम था मोहन मक्हिजानी ये क्रिकेटर क्रिकेट छोड़कर बन गए एक्ट और ये ही मोहन मक्हिजानी मशूर हुए अभिनेता मैक मोहन के नाम से मैक मोहन के पिताजी बिटिश आर्मी में करनल थे 1940 के आसपास लखनव आकर बस गए थे मैक मोहन साब की स्कूली पढ़ाई मसूरी और लखनव में हुई अच्छा क्रिकेट खेलते थे बहुत जल्दी उन्हें उत्तर प्रदेश की टीम में शामिल कर लिया गया हर एक की तरह वो भी नैशनल टीम में होने का सपना देखते थे और उसी सपने को पूरा करने के लिए 1952 में चले आये बंबई मंबई में मैक मौन साब क्रिकेट की प्रेक्टिस करते रहे एक कॉलेज में एड्मिशन ले लिया फर्दर स्टडीज के लिए उन्ही दुनों एक दोस्त के माध्यम से एक नाटक में काम करने का मौका मिल गया जिसमें उनकी मदर का रोल कर रही थी शौकत आजमी यानि कैफ की धर्मपत्नी और शबाना आजमी की मदर जो इप्ता की बहुत एक्टिव मेंबर हुआ करती थी उनके कहने पर मैक मोहन को ना चाहते हुँ भी इप्ता के एक नाटक में पार्ट लेना पड़ा ना चाहते हुँ इसलिए कि क्रिकेट की प्रेक्टिस और रहर्सल का टाइम क अपने स्कूल में एड्मिशन लेने का ओफर रखा और इस तरह क्रिकेटर बनते बनते मैक मोहन बन गए एक्टर चेतन सहाब की हकीकत उनकी पहली फिल्म थी जो बनी थी 1964 में फिल्म के क्रेडिट्स में तो मोहन मखिजानी की जगा गलती से नाम लिख दिया गया था बर्ज मैक मोहन और इसी नाम से वो मशूर हुए कौन था वो गीतकार जिसे अपने पहले ही गीत के जबरदस्त हिट होने के बावजूद 18 सालों तक गुमनामी में रहना पड़ा कौन था वो बताऊंगा आपको थोड़ी देर में आप सुनते रहें सुहाना सफर विद अनुकपू झालों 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 से वो बताओ।